Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं हमारा चैनल Paper Hacker. तो आज का जो हमारा वीडियो रहने वाला है Bsc 2nd year वालों का फर्स्ट paper है Zoology का। ममेलियंस के ऊपर ये चैप्टर चल रहा है। इससे पहले हमने ममेलियंस के ऊपर ही एक वीडियो बनाई थी जिसमें उनके पैरों, पंखों और चोंच और पूंछ के आधार पर उन्हें अलग-अलग डिवाइड किया गया था। तो आज का जो हमारा ये टॉपिक है ये है स्तनधारियों में दंत संरचना। ठीक है, स्तनधारियों में दंत संरचना, दंत विन्यास एवं परिवर्धन पर टिप्पणी। ठीक है, जितने स्तनीय, स्तनीय, स्तनधारी होते हैं, ममेलियंस होते हैं, उनमें दांतों की संरचना कैसी होती है, दांतों का विन्यास किस तरीके से होता है, दंत परिवर्धन कैसे होता है, दंत फार्मूला क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में हम आपको सामने एक्सप्लेन करेंगे। देखिए, जो स्तनधारी होते हैं, स्तनधारियों में दांत दोनों जबड़ों पर दांत एक पंक्ति बनाती है, यह कैल्सीकरण के उपरांत बनते हैं। जितने भी स्तनधारी होते हैं इनमें दांत होते हैं एक जबड़े में, ठीक है, और ये पंक्ति बनाते हुए होते हैं। देखें कभी भैंस या गाय के, गाय जब मुंह खोले तो देखना इनके एक ही जबड़े में दांत होते हैं, एक तरफ यानी अपर या लोअर। ठीक है, तो ये जो दांत होते हैं ये कैल्सीकरण के उपरांत ही बनते हैं, एक ही जबड़े में, यानी स्तनधारियों में दांत दोनों जबड़ों पर दांत एक पंक्ति बनाती हुई होती है। यानी कुछ कुछ स्तनधारी ऐसे होते हैं जिनमें दोनों तरफ होते हैं और कुछ में एक तरफ होते हैं। ये ममेलियंस की अपनी अपनी फाइलम के ऊपर डिपेंड करता है। अब देखें, अगर प्रोटोथीरिया है, प्रोटोथीरिया में दांत अनुपस्थित होते हैं। जो प्रोटोथीरिया होता है उसके जितने भी ममेलियंस होते हैं ये सब टीथ से अनप्रेजेंसेस होते हैं। अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें, दांतों की बात करें, दांतों की संरचना की बात करें तो किस किस तरीके के दांत होते हैं। देखिए, स्तनधारियों में दांतों को तीन भागों में बांटा गया है। ममेलियंस में टीथ को थ्री थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। नंबर एक, देखिए कौन से दांत होते हैं, रूट। ठीक है, रूट यानी जिनको मूल, यह अस्थि के गर्त में होते हैं। ठीक है, जो रूट होती है, मूल होते हैं, यह अस्थि के गर्त में होता है। ठीक है, शिखर यानी जिसको क्राउन कहते हैं, यह ऊपरी भाग में होते हैं। और ग्रीवा यानी नेक, यह मध्य भाग है जो मसूड़ों के भीतर होता है। ठीक है, अब देखिए दांत जो है इसको तीन भागों में बांटा गया है। ठीक है, कितने भागों में? तीन भागों में इसको बांटा गया। ठीक है, तीन भागों में कौन कौन से? एक तो रूट, ठीक है, रूट भाग, ठीक है, ये सबसे अंदर का भाग हुआ रूट, ठीक है। रूट के बाद में शिखर, जिसको हम क्या कहते हैं, क्रोन, ठीक है, क्या कहेंगे, क्रोन कहेंगे। और एक ग्रीवा, ठीक है, जिसको नाम देंगे नेक का, ठीक है। तो अब देखिए दांत को तीन पार्ट्स में बांटा गया, एक तो क्रोन यानी शिखर में, नेक में और रूट में। यानी जो रूट, रूट होता है ये मसूड़ों के अंदर धंसा रहता है, नेक होता है ये क्रोन और रूट के बीच का भाग होता है, शिखर होता है ये दांत का सबसे ऊपरी हिस्सा होता है, ठीक है। तो इस तरीके से स्तनधारियों में दांत को तीन भागों में बांटा गया है, क्रोन, नेक और रूट। अंडरस्टैंड you well, ठीक है। दंत विन्यास की अगर हम बात करते हैं, डेंटिशन की, डेंटिशन की बात करें, दंत विन्यास की बात करें तो देखिए दांतों में जो विन्यास होता है नंबर एक होते हैं मोनोफाइडोंट, ठीक है। मोनोफाइडोंट एंड डाइफाइडेंट दो प्रकार के होते हैं, मोनोफाइडोंट और डाइफाइडेंट। तो मोनोफाइडोंट कौन से होते हैं और डाइफाइडेंट कौन से होते हैं? मोनो का मतलब एक, जो लाइफ में एक बार निकलें वो मोनोफाइडोंट कहलाते हैं, और लाइफ में जो दो बार निकलते हैं उनको डाई, डाइफाइडेंट कहलाते हैं। जैसे, जैसे मान लीजिए मोनोफाइडेंट, यह दांत लाइफ में दो बार निकलते हैं। डाइफाइडेंट जो होंगे वो लाइफ में दो बार निकलेंगे। दूध के दांत शिशु अवस्था में बनते हैं जो स्थायी दांतों के रूप में बदल जाते हैं। व्हेल तथा स्लोथ में दांत मोनोफाइडोंट होते हैं, अर्थात जीवन में केवल एक ही बार उत्पन्न होते हैं। अब देखिए मोनोफाइडेंट जो दांत होते हैं <clears throat> वो व्हेल तथा स्लोथ में होते हैं, व्हेल में होंगे और स्लोथ में होंगे। कौन से? मोनोफाइडोंट। मोनोफाइडोंट का मतलब होता है जो लाइफ में केवल एक ही बार निकलें, एक ही बार आएँ। और डाइफाइडेंट का मतलब होता है जो लाइफ में दो बार आएँ। जैसे मान लीजिए शिशु होता है, छोटा बच्चा होता है, उसके दांत होते हैं, दूध के दांत जिसको बोलते हैं, मिल्क टीथ बोलते हैं, वो निकल जाते हैं, दूसरे फिर नए दांत जमते हैं, तो वो मोनोफाइडोंट सॉरी डाइफाइडेंट हुआ। और मोनोफाइडेंट जैसे व्हेल है, स्लोथ है, इनमें केवल मोनोफाइडेंट दांत होते हैं। मोनोफाइडेंट जो लाइफ में एक ही बार आते हैं, और डाइफाइडेंट होते हैं जो लाइफ में दो बार दांत आते हैं। तो दांतों को दो भागों में बांटा गया है, दो वर्गों में, मोनोफाइडेंट और diphyodont. Then we call again monophyodont is the is teeth is comes in life only one time and diphyodont teeth are comes in life two times. ठीक है, तो मोनोफाइडेंट जो होते हैं लाइफ में एक ही बार आते हैं, और डाइफाइडेंट होते हैं वो लाइफ में टू टाइम्स जब आ जाते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं होमोडेंट एंड हेट्रोडोंट। अब देखिए होमोडोंट और हेट्रोडोंट भी टीथ किस तरीके, देखिए होमोडोंट है और हेट्रोडोंट है, ठीक है, इनको भी समझ लेते हैं। स्तनियों में दांत एक से अधिक प्रकार के तथा विभिन्न कार्यों के अनुरूप रूपांतरित होते हैं, उन्हें विषमदंती यानी हेट्रोडोंट कहते हैं। नोटेड पॉइंट, कि जितने भी ममेलियंस हैं इनके जो दांत हैं वो एक से अधिक प्रकार के होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइम के होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के होते हैं। वो कार्य के अकॉर्डिंग होते हैं कि उनका वर्क क्या है, किस कार्य के लिए उनके दांत दिए गए हैं। तो इन्हें क्या कहेंगे, यानी जो अलग-अलग प्रकार के होते हैं ये विषमदंती होते हैं, यानी अलग-अलग प्रकार के होते हैं, अलग-अलग कार्यों को करने के लिए होते हैं, इन्हें विषमदंती कहेंगे, हेट्रोडेंट कहेंगे, ठीक है। जिनका कार्य अलग-अलग होता है यानी वो कैसे हुए, विषमदंती यानी हेट्रोडोंट, ठीक है। आगे देखते हैं, कुछ जलीय स्तनियों में दांत समान संरचना वाले होते हैं, इन्हें समदंती यानी होमोडोंट कहते हैं। क्या कहेंगे, होमोडोंट। होमोडोंट जो होते हैं वो संरचना में एक तरह के होते हैं, हेट्रोडोंट होते हैं वो संरचना में अलग-अलग तरह के होते हैं। समझ रहे हैं ना, हेट्रोडोंट और homodont. Homodont teeth is the same of structure any mammalians and heterodont, heterodont teeth are different types and based upon of work. Heterodont जो टीथ होते हैं वो संरचना और कार्य के आधार पर अलग-अलग होते हैं, लेकिन होमोडोंट जो होते हैं वो एक ही संरचना के होते हैं, एक समान होते हैं, ठीक है। हम बात करते हैं हेट्रोडोंट की, ठीक है। हेट्रोडोंट टीथ की अगर बात करते हैं तो विषमदंती दांत, ठीक है, विषमदंती हेट्रोडोंट के आधार पर दांत चार प्रकार के होते हैं। अब जब उनके आकार अलग-अलग होंगे, कार्य अलग-अलग होंगे, तो हेट्रोडोंट की ही सीरीज में रखा जाएगा। नंबर फर्स्ट होते हैं कृंतक। कृंतक इनको इंसीरर्स कहते हैं। इंसियर्स ये दांत भोजन को पकड़ने या काटने के लिए काम आते हैं। कृंतक दांत जो होते हैं ये भोजन को पकड़ेंगे या उसे काटेंगे, कृंतक दांत कहलाते हैं। देखिए कृंतक, उसके बाद में देखिए कृंतक के बाद में आते हैं कुछ दांत और भी होते हैं, ठीक है। कृंतक के बाद में आता है रदनक, ठीक है। रदनक दांत देखिए किस तरीके के होते हैं, इनको कैनिन के नाम से जानते हैं। इनका शीर्ष नुकीला पैना होता है एवं कृंतक एवं रदनक में केवल एक मूल होता है, ठीक है। जो रदनक दांत होते हैं, कैनिन टीथ होती हैं, इनका शीर्ष नुकीला होता है और कृंतक और रदनक में केवल एक ही मूल यानी एक ही जड़ होती है रदनक और कृंतक में। अगले आता है आपका अग्रचवर्णक, ठीक है। कौन सा? अग्रचवर्णक, आगे के चबाने वाले दांत, ठीक है। अग्रचवर्णक यानी इनको प्रीमोलर के नाम से जाना जाता है। अग्रचवर्णक यानी जो आगे के दांत होते हैं चबाने के काम, इनमें मूल एक से अधिक होते हैं, इनमें शिखर चौड़ा होता है। यानी जो प्रीमोलर टीथ होते हैं इनके एक से ज़्यादा मूल होते हैं और इनके शिखर ज़्यादा फ्लैट होते हैं, ज़्यादा चौड़े होते हैं। उसके बाद में आते हैं मोलर टीथ, जिनको चवर्णक दांत कहते हैं। चौथा टाइप होता है आपका चवर्णक मोलर।
ये प्री मोलर के समान होते हैं। ये जीवन में केवल एक ही बार, जीवन में केवल एक बार ही निकलते हैं, ठीक है। जो मोलर टीथ होती हैं ये केवल लाइफ में एक ही बार निकलते हैं और ये प्री मोलर के समान ही होते हैं। अब देखिए कुछ ममेलियंस में जो दांत दिए हुए हैं वो अलग-अलग टाइप के दिए गए हैं। स्तनधारियों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के मोलर दांत देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। यह देखिए अलग-अलग टाइप के टीथ्स यहाँ देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, अलग-अलग टाइप के हैं। देखिए पहला है कैट का, ठीक है, फिर दिया है डॉग का, ठीक है, ये दिया है बियर का, ठीक है। ये अब देखिए यहाँ पे स्ट्रक्चर्स इनकी समान है, कुछ कार्निसल्स टीथ हैं आपके, सैकोडॉन्ट हैं, लोमोफोडॉन्ट हैं, ठीक है। अब देखिए इनकी चाहे ये बिल्ली सही, चाहे कुत्ता सही, चाहे भालू सही, तीनों के दोनों के दांत देखिए सेम आपको कुतरने की जैसी, यानी इनके जो हेड्स हैं वो नुकीले दिख रहे हैं, शार्प हैं, शार्प कप्स हैं ये, ठीक है, नुकीले हैं एकदम, काटने किसी भी चीज़ को काटेंगे तो एकदम से ये अटैक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये तीनों ही जो, जो कुत्ता, बिल्ली और भालू हैं, ये अपने दांतों का प्रयोग करते हैं किसी भी चीज़ को काटने के लिए, उस पर काटने के लिए अटैक करते हैं, काट सकते हैं। दूसरे होते हैं हाइप्सोडोंट, ठीक है। हाइप्सोडोंट देखिए ये जो दांत होते हैं थोड़े अलग टाइप के हैं, इनकी जो अपर साइड्स होती हैं वो ज़्यादा फ्लैट होती हैं, देखा है ना, बहुत ज़्यादा चौड़े हैं। Uneven grinding riding of enamel, ठीक है। तो इनके जो, जो अपर साइड जो होती है वो एकदम से कैसी होती है, जो क्राउन होती है इनकी क्राउन एकदम फ्लैट होगी यानी चौड़ी होगी, ठीक है। टाल एप्सम लाइक क्राउन यानी ये साइज में लंबे भी होते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है ब्रैंकियोडोंट स्क्लेरोडोंट टेपर, ठीक है। इनके दांत देखिए इनकी संरचना कुछ अलग तरीके की होगी, जो यूनिगैन राइट्स के होंगे, ग्राइंडिंग राइट्स होगी इनकी अलग-अलग तरीके के। यहाँ पे स्तनधारियों में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के मोलर दांत हैं जो चबाने का काम करते हैं। मोलर का काम होता है किसी भी चीज़ को चबाना, चवर्णक जिसको बोलते हैं, मोलर उनको कहते हैं। मोलर दांत ये किसी भी शिकार को, किसी भोजन को, किसी वस्तु को चबाने का काम करते हैं, इन्हें ही मोलर कहा जाता है। आगे देखते हैं, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए डेंटल फार्मूला की, यानी दांतों का जो फार्मूला होता है दंत सूत्र के नाम से जिसको जानते हैं, तो दंत सूत्र है यानी डेंटल फार्मूला है। डेंटल फार्मूला दंत सूत्र, दंत विन्यास को दंत सूत्र कहते हैं। ये जबड़ों के अर्ध भाग में स्थित दांतों की संख्या तथा प्रकार को दर्शाता है मनुष्य का दंत सूत्र। देखिए।
मनुष्य का अलग है, हाथी का अलग है, चूहा का अलग है, यानी अलग अलग तरीके के फार्मूला, डेंटल फार्मूलाज होते हैं। जैसे मान लीजिए ये मनुष्य का डेंटल फार्मूला है I into two upon two comma C into one upon two comma P M into two upon two M into three upon three. तो क्या करेंगे, जो भी इनके नॉमिनेटर्स हैं इन सभी को ऐड कर लीजिए, ठीक है। नॉमिनेटर मतलब इनके हर को दो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, सेम है, दो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, ठीक है। इनके अंश अंश को हमने क्या किया, ऐड कर लिया। अब बारी आती है हर की, दो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, दो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, यानी अंश और हर को उसी पोजीशन में ऐड करने के बाद क्या करते हैं, टू से इनके में इनमें मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए I upon two, I into two upon two, C into one upon one, P M two upon two, M three upon three equal to, सबको ऐड कीजिए, टू और वन थ्री, थ्री और टू फाइव, फाइव और थ्री एट, एट हो गया। नीचे भी ऐड कीजिए टू थ्री थ्री और टू फाइव, फाइव और थ्री एट, यानी एट अपॉन टू। तो अब यहाँ पे देखिए टू से मल्टीप्लाई कीजिए, एट में सिक्सटीन हो जाएगा, टू से मल्टीप्लाई कीजिए, ठीक है, तो कितना हुआ सिक्सटीन अपॉन सिक्सटीन, ठीक है। तो अपर जाब में सिक्सटीन हुए और लोअर जबड़े में भी, यानी ऊपर भी, ऊपर के जबड़े में सोलह और नीचे के जबड़े में सोलह, तो सोलह प्लस सोलह को ऐड कीजिए, कितने हो गए बत्तीस दांत, ठीक है। मनुष्य में कितने दांत होते हैं, बत्तीस दांत होते हैं। अब दूसरे जंतुओं के दंत सूत्र अलग तरीके के होंगे। देखिए इनको अलग तरीके से हम देखिए डिफाइन कर सकते हैं। हाथी में देखें अगर दांतों को, तो हाथी का दंत formula I into one upon zero, C into zero upon zero, P M into zero upon zero, M into three upon two, three upon three equal to कितने होंगे फोर्टीन, ठीक। अगर चूहे की बात करें तो I into one upon one, C into zero upon zero, P M into zero upon zero, M into three upon two equal to चूहे में सिक्सटीन, ठीक है। अगर कुत्ते की बात करते हैं तो I into three upon three, C upon C into one upon one, P into four upon four और M into two upon three, तो इसमें जो दांत होंगे फोर्टी टू होंगे। प्रारूपी दंत विन्यास में दांतों की संख्या कितनी होती है, चवालीस होती है। तो इसी के आधार पर I into three upon three, C into one upon one, P M into four upon four और M into three upon three, ठीक है। तो इस प्रकार से अलग अलग प्राणियों में दांतों का जो फॉर्मूला होता है अलग अलग तरीके से लगाया जाता है।
अगर टीथ डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, दंत विन्यास की, अगर दंत परिवर्धन की अगर हम बात करते हैं तो दंत परिवर्धन में देखिए टीथ डेवलपमेंट जो दिया हुआ है, टीथ डेवलपमेंट, ठीक है, टीथ डेवलपमेंट दंत परिवर्तन, ठीक है। अगर दंत परिवर्धन का अगर हम यहाँ जिक्र करते हैं तो देखिए यहाँ पे दंत परिवर्धन का चित्र हमारे सामने ये दिया हुआ है। देखिए दंत परिवर्धन में एक बार समझ लेते हैं, गम एपिथेलियम, ठीक है, अपर साइड है गम एपिथेलियम, डेंटल राइज बोलेंगे इसको, जो इसको स्टेबिलिटी देता है। डेंटल पैपिलिया है इसके अंदर जो एक कैविटी के टाइप का होता है, और ये बॉनी एवेलस होता है जो सबसे नीचे की एरिया होती है, ठीक है। इसी को हम डिफाइन किए हैं। देखिए अपर साइड जो होती है गम एपिथेलियम साइड होती है, उसके नीचे जो एक यू आकार की उल्टी संरचना होती है अदर इनेमल लेयर बोलते हैं, और इसी की लोअर साइड को इनेमल पंप पल्प बोला जाता है। ये आपका इनेमल है जो उल्टी यू बनी हुई है। डेंटाइन है ये आपका जो दिख रहे हैं आपको रेज रेज सी दिख रही हैं। इनर इनेमल लेयर भी इसके अंदर शामिल होती है, इनर इनेमल लेयर, ठीक है, ये दिख रही है आपको कुछ हाई सी संरचना है। और बॉनी अवेलस, ठीक है, इधर enamel organ of the primary tooth, ठीक है। तो स्तनधारी में दांत का जो वर्धन होता है उसका चित्र हम आपको दिखा चुके हैं। इसके आगे हम देखते हैं कि दांत जो होते हैं, दांत एक्टोडर्म तथा मीसोडर्म से विकसित होता है। यानी दांत जो है इसका डेवलपमेंट जब होगा तो मीसोडर्म और एक्टोडर्म के द्वारा ही ये डेवलप होता है। गर्त के आधार पर डर्मिस दंत झिल्ली बनाते हैं। इनमें जो गर्त होती है, गर्त के आधार पर क्या करते हैं, डर्मिस होती है जो दंत झिल्ली का निर्माण करती है। दंताकुर ऊपर की ओर वृद्धि करती है। दंताकुर होता है क्या करता है, ये मसूड़े से ऊपर की ओर वृद्धि करेगा। इसमें ओडोंटोब्लास्ट तथा इनेमल सेल्स डेवलप हो जाती हैं। जब ये ऊपर की ओर वृद्धि करता है तो इसमें ओडोंटोब्लास्ट होता है तथा इनेमल सेल्स जो होती हैं वो विकसित होने लगती हैं और डेंटाइन तथा क्रोन का निर्माण करती हैं। अब ये क्या करेंगी, डेंटाइन और क्रोन, यानी धीरे धीरे ये दांत को विकसित करती जाएंगी, डेवलप करती जाएंगी। डेंटाइन और क्रोन का भी इनके क्रोन और डेंटाइन का धीरे धीरे ये डेवलप होता रहेगा। सीमेंट स्रावित होने पर मज्जा गुहा सक्रिय हो जाती है। सीरम होता है इनके अंदर, सीमेंट सीरम जो होता है वो जब स्रावित होता है तब मज्जा गुहा कैसी होती है, सक्रिय होती जाती है तथा दांत अस्थि गर्त में स्थित हो जाता है।
जो दांत होता है वो अस्थि गर्त में जब सक्रिय हो जाएगी, सीमेंट स्रावित होने पर मज्जा गुहा जो होती है सक्रिय होती जाती है। जितनी सक्रिय होती जाएगी, जैसे जैसे सक्रिय होती जाएगी वैसे वैसे दांत अस्थि गर्त में स्थित होता जाता है। तो इस तरीके से जो दांत की जो स्ट्रक्चर है, इसका डेवलपमेंट है, वो धीरे धीरे होता है। एक्टोडर्म और मीसोडर्म से ये मिलकर के बन जाता है और गर्त के आधार पर जो डर्मिस होती है वो दंत झिल्ली बनाती है। दंत झिल्ली बनाने के बाद में जो दंताकुर होता है वो ऊपर की ओर वृद्धि करता है। दंताकुर जब ऊपर की ओर वृद्धि करता है तो ओडोंटोब्लास्ट और इनेमल सेल्स जो होती हैं वो धीरे धीरे डेवलप होने लगती हैं, जो डेंटाइन और क्रोन का निर्माण करती हैं। जब सीमेंट स्रावित होने लगता है इसकी मज्जा गुहा में तो ये धीरे धीरे सक्रिय होने लगती है। जब सक्रिय होती जाती है वैसे वैसे दांत अस्थि गर्त में स्थित होता जाता है। इस प्रकार से दांत का डेवलपमेंट होता है। I hope well you understand that I teach you on this video. तो हमारे कहने का मतलब ये है कि लगातार हमारे चैनल से जुड़े रहिए। लगातार हम आप लोगों को इसी तरह की वीडियोज़ लेकर आते रहते हैं। देखते रहिए हमारे चैनल Paper Hacker को। फिर किसी नई वीडियो में आप लोगों के सामने उपस्थित होते हैं।